Torex cough syrup Torquay pharmaceuticals private limited द्वारा बनाया जाता है। इसमें डाइफेनहाइड्रामाइन, अमोनियम क्लोराइड, टेरपिन हाइड्रेट और सोडियम सिट्रेट का कॉम्बिनेशन आता है। Torex cough syrup का उपयोग खांसी के साथ साथ दूसरी कई प्रॉब्लम्स को ठीक करने के लिए भी किया जाता है। इस वीडियो में हम Torex cough syrup के उपयोग, डोज, साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में जानेंगे। साथ ही जानेंगे कि इस cough syrup को प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग के दौरान ले सकते हैं या नहीं ले सकते हैं। Torex cough syrup कई तरह की आती है। अगर आप इसका आयुर्वेदिक फॉर्मूला लेना चाहते हैं तो आयुर्वेदिक सिरप टोरेक्स हर्बल के नाम से आती है, आप उसे ले सकते हैं। और अगर बच्चे के लिए यूज़ लेना चाहते हैं तो torex junior आप उसको दे सकते हैं। और अगर डायबिटिक पेशेंट को देना चाहते हैं तो टोरेक्स एसएफ ले सकते हैं जो शुगर फ्री आती है। Torex cough syrup एक कॉम्बिनेशन medicine है जो खांसी को ठीक करने के लिए यूज़ में लाई जाती है। ये सिरप म्यूकस को पतला करके विंड पाइप से बाहर इजीली निकाल देती है। इस medicine का यूज़ खांसी के साथ साथ दूसरे कई तरह की प्रॉब्लम्स को ठीक करने के लिए भी किया जाता है, जैसे कि आपको अगर जुकाम है, नाक से पानी आ रहा है, आँखों से पानी आ रहा है, बार बार छींक आ रही है, गले में इरिटेशन हो रहा है, तो उसमें भी ये सिरप बहुत ही अच्छा इफ़ेक्ट दिखाती है। इसके अलावा motion sickness, allergic rhinitis, metabolic syndrome, dystonia, common cold, itching, skin पर रैशेस हो जाना, डिजीनेस, हाइव्स, इंसोमनिया, कानों में खुजली होना, ब्रोंकाइटिस और गाउट के ट्रीटमेंट में भी इस सिरप का यूज़ किया जाता है। Torex cough syrup के कुछ सामान्य साइड इफ़ेक्ट्स भी हो सकते हैं, जैसे उल्टी हो सकती है या फिर उल्टी के जैसा मन हो सकता है, पेट में दर्द हो सकता है, बहुत ज़्यादा नींद आ सकती है, आपको चक्कर भी आ सकते हैं और चक्कर के साथ साथ में आपका कोऑर्डिनेशन भी बिगड़ सकता है। और अगर आपको इसके किसी भी कंटेंट से एलर्जी है तो एलर्जिक रिएक्शन भी हो सकती है। डोज़ की बात करें तो इस सिरप की डोज़ एडल्ट में 10 एम एल सुबह शाम लेने की सलाह दी जा सकती है और सुबह शाम के अलावा भी अगर आपको ज़्यादा नीड है तो आप इसे तीन टाइम भी ले सकते हैं और बच्चों में पाँच एम एल दो से तीन टाइम हम इसको दे सकते हैं। और अगर आप इसको डॉक्टर के प्रेस्क्रिप्शन से ले रहे हैं तो डॉक्टर के बताए अनुसार भी इस सिरप को आप ले सकते हैं। अब बात करते हैं प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग के दौरान इस medicine को ले सकते हैं या नहीं ले सकते हैं। तो रिसर्च के अकॉर्डिंग जो प्रेग्नेंट लेडीज़ होती हैं और ब्रेस्ट फीडिंग करवाने वाली लेडीज़ होती हैं उनमें इस सिरप को बहुत ही ज़्यादा अनसेफ बताया गया है। ये बच्चे को नुकसान कर सकती है, इसलिए इस सिरप का यूज़ प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग के दौरान बिल्कुल नहीं करना है।
और इस सिरप को लेने के बाद में अल्कोहल का यूज़ भी नहीं करना है, यानी शराब का सेवन भी नहीं करना है। इसकी वजह से बहुत ज़्यादा ड्राउजीनेस हो सकता है और किडनी डिजीज़ के पेशेंट्स में भी इस सिरप को अनसेफ बताया गया है। तो ये थी Torex cough syrup के बारे में पूरी जानकारी। अगर वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और स्वास्थ्य और दवाइयों से संबंधित वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.